रिलेटिव को WhatsApp पे ऐड करके तेरे लोकेशन और डिटेल्स देकर ये फ़ोटो भेज दूंगा, तेरा रोड एक्सीडेंट डेथ हो गया है बोलकर डाल दूंगी, अभी पेमेंट कर नहीं तो तेरा आधार कार्ड पैन कार्ड उसके यूज़ करके इतने मैं लोन अप्लाई करूँगी कि तू भैया परेशान हो जाएगा, तेरा एक्सीडेंट हो गया ओवर ड्रिंक की वजह से और तेरा मतलब प्राइवेट पार्ट किसी लड़की ने काट दिया है because तूने उसकी रेप करने की कोशिश की, तो ड्रगिस्ट है, तेरे को पकड़ा गया है जानवरों को मारने की वजह से या रेप करने की वजह से। इस तरीके से मैं फ़ेक न्यूज़ तुम्हारे कॉन्टैक्ट पे डाल दूँगा। काफ़ी लोगों को ऐसे फ़ेक मैसेजेस भी आ रहे हैं उनके मोबाइल पे कि आपका लोन बकाया है, आप इतना इतना पे करें वरना अभी तुरंत आपके फैमिली को कांटेक्ट किया जाएगा इस नाम की कंपनी के नाम से। अगर आपको भी आया तो नीचे बताएं। मेरे हस्बैंड को लोन मिला था वेल क्रेडिट येस कैश से, फेक कंपनी से, उसके ड्यू डेट बहुत मैसेजेस आ रहे हैं, सेक्सॉनी टेक्नोलॉजी प्राइवेट मैसेजेस के कॉल्स आ रहे हैं। अब मैं क्या कर सकती हूँ सिचुएशन में? बहुत से लोगों को एडवर्टीज़मेंट यूट्यूब फेसबुक पे दिखता है, उसके बाद फिर वो एडवर्टीज़मेंट देख के लोग क्लिक कर लेते हैं, एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाता है, अकाउंट में फिर ऑटो क्रेडिट कर दिया जाता है, स्मॉल अमाउंट दो हज़ार, पाँच हज़ार, सात हज़ार, नौ हज़ार, फिर हफ्ते भर में उसका डबल पैसा मांगा जाता है, ब्लैकमेल किया जाता है, आपको पे करना होगा वरना कॉन्टैक्ट में आपकी बदनामी होगी, कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं रहोगे, लोग आपके बारे में गलत सोचेंगे, आपकी इज्जत चली जाएगी। आपको लोन वापस करने की कोई ज़रूरत नहीं है, कंपनी गैर कानूनी तरीके से पैसा वसूल रही है, ये चीज़ें आपको समझना होगा। आज देश में काफ़ी लोग फर्जी लोन कंपनियों को लेके परेशान हैं, जिसकी वजह जो है वो है जानकारी का अभाव। लोगों को लगता है पैसा आया है खाते में, पे तो करना ही पड़ेगा और पे करना ही एक सॉल्यूशन है इनसे बचने का, वरना ये इसी तरीके से फ़ोन message करके हमें परेशान और बदनाम करते रहेंगे और इसी का फ़ायदा उठाती हैं ये लोन कंपनियां। बताना चाहेंगे कि पेमेंट करना सॉल्यूशन नहीं है, ये कोई लोन कंपनियां नहीं है, ये मोबाइल डाटा हैकिंग जिस तरीके से बाकी साइबर फ्रॉड्स होते हैं, चाहे वो एटीएम फ्रॉड हो या ऑनलाइन कोई भी ठगी हो, ये भी उस तरीके से एक ठगी है जो जहाँ पे कि फंसाने का जो तरीका है, मॉडस ऑपरेंडी है, वो है लोन देने का लालच दिखाना, ऐप इंस्टॉल करवाना और फिर डाटा हैक करके ब्लैकमेल करना और मन मांगा मुंह मांगा पैसा आपसे वसूलना, नहीं देने पे डराना धमकाना, और इस तरीके से लोगों से लाखों रुपए इनके द्वारा वसूले जा रहे हैं जो कि गैर कानूनी है। पुलिस इनको पकड़ रही है, अकाउंट फ्रीज़ हो रहा है, ईडी अपना काम कर रही है, चाइनीज़ लोग इसमें मिले हुए हैं, आतंकवादी संगठन इसमें मिले हुए हैं, काफ़ी ब्लैक मनी होता है इसके अंदर। अगर आप भी ऐसी जाल में फंस गए हैं तो पहली बात तो पेमेंट ना करें किसी भी ब्लैकमेलर को।
और दूसरा क्या है कि इनसे बचने का तरीका क्या है, वो सारा कुछ आपको हमारे लॉयर के द्वारा बता दिया जाएगा, जिससे कि आपको ना इनका पेमेंट करने का टेंशन रहेगा, ना इनका ब्लैकमेलिंग कॉल का, ना ही कोई लीगल इशू का और ना ही कहीं से कॉन्टैक्ट में बदनामी का। इनके अगेंस्ट कहाँ कंप्लेन करना है, अपने बचाव में क्या क्या प्रिवेंटिव स्टेप आपको लेने हैं, वो सारा कुछ आपको बताया जाएगा, जिससे कि कॉन्टैक्ट में ना बदनामी का डर रहेगा, जो कि सबसे बड़ा डर होता है, वो आपका ख़त्म हो जाएगा, और ना कॉन्टैक्ट परेशान, ना आप, और ना ही कहीं से आपको इस बात को लेके भविष्य में कोई दिक्कत या डॉक्यूमेंट का मिसयूज़ का। जिस भी Loan App से परेशान हैं आप हमें WhatsApp कर दें, कंप्लीट हेल्प आपको तुरंत मिल जाएगा, उसी समय इंस्टेंट सॉल्यूशन मिलेगा और आपका समय, पैसा और मानसिक परेशानी भी बचेगी। वीडियो को जितना हो सके शेयर करें, लाइक करें और चैनल को।